हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे Indian Coast Guard, Navik, GD, DB और यांत्रिक के बच्चों के लिए general science के केमिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस को। यह आपके केमिस्ट्री का लेक्चर नंबर 22 होगा। इससे पहले हमने आपके लिए 21 लेक्चर्स को और भी दिया है, तो जिन्होंने भी अभी तक उन सभी लेक्चर्स को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बता दें कि आज की इस वीडियो में हम आपके टॉपिक एटॉमिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस को करेंगे। इससे पिछले वाले जो भी वीडियो है हमने उस पर नेचर एंड मैटर और आपके element, metal and non metal से रिलेटेड क्वेश्चंस को किया है। और आज से आपके लेक्चर नंबर 21 के बाद आपको नए टॉपिक एटॉमिक स्ट्रक्चर्स पे हम आपको बताएंगे, उस पर रिलेटेड क्वेश्चंस को यहाँ पे बताने वाले हैं। और इससे पहले जो लेक्चर नंबर 21 था उसमें हमने एक लेक्चर आपको हीट एंड टेम्परेचर पे दिया था। हम आपको बता दें कि हीट एंड टेम्परेचर एक्चुअली में फिजिक्स का टॉपिक है, तो उसको हम क्या करेंगे, यूनिट खत्म करने के बाद, मेजरमेंट खत्म करने के बाद आपको हम हीट एंड टेम्परेचर फिजिक्स के लेक्चर में दे देंगे। ठीक है, तो यहाँ से हम आपको आपके एटॉमिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस को करवाएंगे और यहाँ से कुछ लेक्चर तक, लेक्चर 26-27 तक आपको एटॉमिक स्ट्रक्चर से ही क्वेश्चंस को करवाया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, हु डिस्कवर द इलेक्ट्रॉन। कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉन का डिस्कवरी किसने किया था। तो याद रखिएगा कि इलेक्ट्रॉन का डिस्कवरी जो था बच्चे वो आपके जे जे थॉम्सन ने किया था। किसने? थॉम्सन यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आप इनका पूरा नाम लिखिएगा जे जे थॉम्सन। कब? जे जे थॉम्सन ने किया था। किन्होंने? जे जे थॉम्सन ने किया था। और ये आपको डिस्कवरी हुआ था बच्चे 1897 में, यानी 1897 में जो इंग्लिश फिजिसिस्ट जिनका नाम था जे जे थॉम्सन, उन्होंने इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की थी 1897 में। ठीक है, और उन्होंने ये एक एक्सपेरिमेंट के दौरान किया था, कैथोड रे एक्सपेरिमेंट के दौरान ऐसा उन्होंने किया था। तब उन्हें पता चला कि एटम में एक फंडामेंटल पार्टिकल इलेक्ट्रॉन भी प्रेजेंट होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which isotopes is used in the nuclear power plant to generate electricity. आपके कौन से आइसोटॉप्स का यूज किया जाता है न्यूक्लियर पावर प्लांट में इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए। जैसे आपने इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने का बहुत सारा तरीका जानता होगा, जैसे टरबाइन में वाटर को डालकर टरबाइन नचा के वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाता है, तो उसी तरह न्यूक्लियर पावर प्लांट से भी इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाता है। ये भी एक प्रोसेस है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का। तो आखिर उसमें कौन से हम आपके एलिमेंट को डालते हैं, कौन से आपके आइसोटॉप्स को डालते हैं ताकि क्या हो, हमारा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है। तो याद रखिएगा यूरेनियम 225 यानी यू टू थर्टी फाइव, टू ट्वेंटी फाइव नहीं सॉरी, यू टू थर्टी फाइव को, यूरेनियम टू थर्टी फाइव को हम यूज करते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट में इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। What was the source of alpha particle in Rutherford scattering experiment. आपके रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट जो आपको पढ़ना है उसमें जो अल्फा पार्टिकल का सोर्स था, यानी जिससे अल्फा पार्टिकल को हम बम्बार्डेड करवाते थे, उसका सोर्स क्या था। तो याद रखिएगा कि रदरफोर्ड अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट में आपका जो सोर्स था अल्फा पार्टिकल का वो था बच्चे हीलियम न्यूक्लियस, यानी हम आपके हीलियम न्यूक्लियस से क्या करते थे, अल्फा पार्टिकल को क्या करते थे, अल्फा पार्टिकल को लेते थे, यानी हीलियम न्यूक्लियस से ही हम अल्फा पार्टिकल को पास करवाते थे। सिर्फ समझ रहे हैं क्या कहने का मतलब है कि रदरफोर्ड जब एक्सपेरिमेंट किए थे अपना अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, तो उसमें जो अल्फा पार्टिकल का पार्टिकल था वो कहाँ से लिए थे, तो वो आपको हीलियम न्यूक्लियस से लिए थे, यानी हीलियम न्यूक्लियस का जो आपका पार्टिकल होता है उसको हम अल्फा पार्टिकल के रूप में यूज किए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। What properties of an element determine its chemical behaviour. आपके एलिमेंट्स के कौन से ऐसे प्रॉपर्टी हैं जो आपके केमिकल बिहेवियर को दर्शाते हैं, केमिकल बिहेवियर को दर्शाते हैं। एलिमेंट के ऐसे कौन से प्रॉपर्टीज हैं जो आपके केमिकल बिहेवियर को दर्शाते हैं। तो याद रखिएगा बच्चे कि वैलेंसी ऑफ एलिमेंट जो होते हैं, एलिमेंट के वैलेंसी यानी वो कितना उसके पास और इलेक्ट्रॉन चाहिए अपने स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए, या फिर वो कितना इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए, तो इसी को क्या कहते हैं, वैलेंसी कहते हैं। गेन और losing of electron to gain stability. ठीक है, तो स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए कितना वैलेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन का, कितना इलेक्ट्रॉन का उनको क्या चाहिए, लॉस करना हो, कितना इलेक्ट्रॉन का गेन करना पड़ेगा, तो वैलेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन वही कहा जाता है। ठीक है, तो जो एलिमेंट होता है उनके केमिकल बिहेवियर को हम वैलेंसी से ही डिटरमाइन करते हैं। किससे, वैलेंसी से ही डिटरमाइन करते हैं कि आखिर वो इलेक्ट्रॉन ले रहा है या फिर इलेक्ट्रॉन दे रहा है। ठीक है, और जब भी इलेक्ट्रॉन आपके जो आउटर मोस्ट सेल होते हैं किसी भी एटम के जो जिस ऑर्बिट्स होते हैं उसमें से आउटर मोस्ट ऑर्बिट जो होता है उससे हम वैलेंस, वैलेंस क्या कहते हैं, वैलेंस ऑर्बिट और कह सकते हैं आपके वैलेंस ऑर्बिट कह सकते हैं। और इस यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है उसे क्या कहते हैं, वैलेंस, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, यानी सबसे आपका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन। ठीक है, क्या होता है, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन। तो आपको सिंपल समझना है कि जो केमिकल बिहेवियर होते हैं किसी भी एलिमेंट के वो हम वैलेंसी ऑफ एलिमेंट्स से जानते हैं, और किसी भी आपके एलिमेंट्स के जो फिजिकल बिहेवियर होते हैं उसको हम उसके मास से, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, इन सभी से समझते हैं। किसके, आपके एटॉमिक मास से, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, उससे हम फिजिकल बिहेवियर को समझते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, which of the following does not match the characteristic of an isotopes, यानी इन सबों में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि आपके आइसोटॉप्स के कैरेक्टरिस्टिक को मैच नहीं करता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जानना पड़ेगा कि आइसोटॉप्स क्या होता है, आइसोटॉप्स क्या होते हैं। तो आइसोटॉप्स हम किसको डिफाइन करते हैं, आइसोटॉप्स का एक डिफिनीशन होता है कि isotopes are the atoms of same element, it is, it is the atom, atoms of same element, same element. ठीक है, ये भी एक पॉइंट हुआ। ये सेम एलिमेंट के एटम होते हैं हैविंग, जिनका क्या होता है, having, having same atomic, atomic number but different, different mass number. Isotopes are the atoms of same element having different, having same atomic number but different mass number, यानी उनके एटॉमिक नंबर सेम होंगे लेकिन क्या होंगे बच्चे, मास नंबर डिफरेंट होंगे। ठीक है, मास नंबर क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। जैसे हाइड्रोजन के आइसोटॉप्स आपने पढ़ा होगा कि हाइड्रोजन का होता है एक प्रोटियम होता है, ड्यूटेरियम होता है और ट्रिटियम होता है, इस टाइप से आपने पढ़ा होगा। तो ये क्या है आपके हाइड्रोजन के आइसोटॉप्स है। तो यहाँ से ऑप्शंस को पढ़ते हैं कि देखते हैं इसके रिगार्डिंग कौन सा ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है। Isotopes are, isotopes of some element are radioactive, कुछ एलिमेंट का आइसोटॉप्स रेडियो एक्टिव होते हैं, तो सही बात है, हो सकते हैं, इसमें कोई अथी नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है कि हो सकते हैं आइसोटॉप्स के रेडी-, कुछ एलिमेंट रेडियो एक्टिव भी हो सकते हैं। Isotopes are atoms of different element. क्या ये डिफरेंट एलिमेंट के एटम्स होते हैं? नहीं, गलत बात है। अभी तुरंत हमने कहा कि it is the atoms of same element, ये सेम एलिमेंट के एटम होते हैं। Isotopes differ in number of neutrons, सही बात है, आइसोटॉप्स जो होते हैं उनके न्यूट्रॉन्स में क्या होते हैं, डिफरेंस होता है। Isotopes have similar physical properties, isotopes have similar, sorry, isotopes have similar chemical properties, बिल्कुल सही बात है कि आइसोटॉप्स के बाद क्या होते हैं, सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं क्योंकि ये सेम ही एलिमेंट से बिलोंग करते हैं, ठीक है, लेकिन उनके फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि सबों का मास डिफरेंट होता है, ठीक है। तो चलिए बच्चे, ये कुछ पांच क्वेश्चन थे, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बच्चे ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? Option number B is the right answer. क्यों कहा जा रहा है कौन सा मैच नहीं करना चाहिए? तो ये कुछ पांच क्वेश्चन थे, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताइएगा। तो वीडियो को यहीं पर रखते हैं, अगर अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।